यमस्कार दोस्व, आप शबी का बहुत बहुत श्वागतें। दोस्व, आप शबी को बता दें कि आपके घर में ज्यादू टोना कर रहे हैं ये तीन लोग। दोसुं शम में रहते हो जाएं शावधान वरना धीरे धीरे या अपने माया जाल में आपको पहशा रही है जिए हम आप शुभी को बता दें कि दोस्टों आज कहीं है विडियो आप शुभी के लिए बहुत ज्यादा महत्कूल और बहूत ज़्यादा लागवकारी रहने वाले हैं कियों दोसों आप सिभी को बिता दे कि पिचले क्षमेशे आपकी अशाव्धन के कारण आप इंकी अजाल में बहुत जादा फंस चुके हैं जेंदोसों और दोस्तों आप शुबी को बता दे कि इनके कारण आप शुबी की जुनकाल में बहुत शारी परेशानियां होती हैं बहुत शारी मुश्यूवितों का आपको शामना करना पड़ता है जेंदोसों और इनकी भनक आपको नहीं लग पाता आप इन्हें इगनौर कर देते हैं लेकिन दोस्तों हम आप शुबी को बता दे कि आज की वीडियो में हम आपको फुष व्यक्ति के बारे में बताने वाले हैं जो कि आपके घर में तांतरिक किरिया जादू टोना कर रहे हैं शारी दोसों केशे आपके उनको अपने जुनक आपको अपने जुनकाल में अपको शुदार करना चाहिए बातों का अब आपको ध्यान रखना चाहिए ताकि यह व्यक्ति दोवारा आप शुबी की जुनकाल में कोई जादू टोना तांतरिक करिया नहीं कर पाए दोस्तों आज कई है वीडियो आप शुबी के लिए के बारें की बारें बताएंगे उस्तों के चाहिए के बारें मितायंगी जिनेंत करने से दोस्तों आप शुबी की माकाली के शुच्छे वग बीडियो को देख रहे हैं दूस्तों विडियो को एक प्यारा चाहिक ज़रू करें और और कमेंड बोक्स में शच्छी मंद से जय मांकाली लिग दें मांकाली के शिर्बाश्य आपके जुनकाल में शारी परिशनें खत्मोंगी जुनकाल में आपको खुश्या मिलना पर अर्म होगा जे दोसों तो आई दोसों बात करते हैं शुरुआत करते हैं भगवान करेगा उन्हें देखकर उनके दूसरे पक्ष की लोग इर्श्या करेंगे यानि कि दोस्तों उनके ही जुनकाल में रहने वाले जो लोग होंगे वह उन्हें इर्श्या करने लेंगे भले उनके जुनकाल में वह कितना भी शगेशंबदी क्यों नहीं कितना भी वह अपना देखकर वह उन्षे जलने लगेगा और उनकाल में उनका मुश्यबत का भी कारण बनेगा जिए दोसों ठीक इशी प्रकार आक्षवी के राश्य के शाथ देखा जा रहा है कि पिछले कईश्य में से जो आपके श्रब से करीवी लोग है जो आपको जान से भी ज्यादा मानते थे या फिर आप उन्हें जान से भी ज्यादा मानते थे दोसों एशी लोग आपको दुखा दे रहे हैं जय दोसों तो दोसों भुगान श्री किश्न का याग्यान अगर आपको अच्छा लगा हो तो दोसों वीडियो को एक लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंड बॉक् का कौन से उपाय करना चाहिए और शाथी आपको जुनकाल में कौन से गलतियां नहीं करनी चाहिए शुई बातें चली दोसों बात करते हैं पूरे विस्तार्शी दोसों आपको बता दें कि पिछले कुशालों से इस राशी के जो लोग हैं जो आपकी जोन में सबसे बीते हैं और शाय दोसों बहुत ही मुश्यवितों का शामना भी आपने किये हैं यह शे में दोसों आप लोग को बताना चाहेंगी दोसों यह में जो आपकी घरहों की पस्तिती है वह दर्शार रही है कि आज रात बारा बजे से आपके उपर तांतरिक क्रियाएं कुछ लो करेंवाली है इनमें आपके ही गलतियां छूपी हुई दिख रहे है जें uh. START आपको 바ाना चाहेंगी कि दोसों आपका नेचर बहुत ही श्यधा होता है बहुत श्रल शुभाव की हम लोग होते हैं 10 Stamp 9 किशिको लेकर आपू बूरा नहीं सोचते नहीं किसी को निच्छा गिर चलने के बारे में भी सोचते हैं प्रदू दोस्तों इतने शीदे इतने अच्छी होने की बावजुद भी इस राशी के जातकों का लाब पूरा दुनिया उठा रही है और दोस्तों लोग आपके भोलेपन का फाइदा उठा कर अपने जादों में आपको फशा रहे हैं यह कह आपके जुन काल में शंकुटनों का आपको श्मना करना पड़ता है तो दोस्तों आपके जूर में छुपे कोई तीन एशी लोग हैं जो आज रात बारा बज़े शे जिया दोस्तों पूराँ शुन लिजए आपके ही जिवन काल में रहने वाले तीन लोग जो कि आज रात 12 बुजिशे आपको अपने बातों के जदू में फ़शाने वाले हैं यह कहें बातों के शित अंतुरी किर्या होगी जैसे आप उनके जाल में फ़शने वाले हैं और दोस्तों इस बार कोई बड़ी मुश्वत आपके शर आशकती है तो दोस्तों इसमें आपको इतना ही कहना चाहेंगे कि दोस्तों आपके राशी के जो भी जातक हैं आपको तीन गलतियां बताने वाले हैं जिस दिन जिस तीन गलतियों को दोस्तों आप अपने आने वाले आगे जीवन में बिल्कुल ही ना करें, बिल्कुल ही ना दोराएं, जया दोसों, अभी भी आप इन गलतियों को गांट बांध लें, जया दोसों, चाहे आप कुछ भी कर लेंगे, प्रन्तु आपने जीवन में तीन गलतियों को कभी भी भूल कर नहीं करेंगे, जया दोसों, इस राघ्टी के जातक शबी को अपना मांते हैं या लोग दोस्तों एकता में विश्वास रखते हैं आप लोग सोचते हैं कि शबी का विकास एक शात होना चाहिए दोस्तों अगर हमारे जिन्रगी में मूशिबत आए तो शबी को एक शात रह कर जहनने चाहिए जिहां दोस्तों और वहीं दूसरे लोगों की शोच आपकी विप्रित होती है जिहां दोस्तों आपको बता दें आप हमेशा अपने शाथियों का अपने मित्रों अपने रिस्तेदारों का भला चाहते हैं परिवारों का भला चाहते हैं उनकी मुशिपतों में आप सामिल रहते हैं उनके मुशिपतों को भी आप अपने शर ले लेते हैं प्रंदों दोस्तों वह लोग केवल केवल आपके भोलेपन का फायदा उठाते हैं जिहां दोस्तों आपको बता दें कि जब भी आपके उपर मुशिपत आती है तो दोस्तों आप देखते हैं कि आपके शाथ कोई भी खड़ा रहने वाला नहीं है दोस्तों शब दुम दबा कर आपके पास ये भाग जाते हैं जे दोस्तों गर आपको हमारा यह बात सचा लग रहा हो दोस्तों हमें कमेंड करके जरूर बताईएगा जे दोस्तों कि आप कभी अपने जुनकाल में एशे हुए हैं जब आप अपने की गलती को अपने शर ले लिए हैं उनके मुश्यवतों को आपने बांटा है प्रण्दु दोस्तों जब आप पर शंकट आया तब दोस्तों शब भाग गए दोस्तों आपको अपने मुश्रुपतों का शामना अकेले ही करना पड़ा इसलिए दोस्तों आप इन शबी बातों को गांट बांद कर लख लिजिए कि दोस्तों बिना किसी को सोचे बिना किसी को समझे उनकी उपर भरोशा और उनकी मदद बिलकुल ही ना करें आज ये ही आप इनको करना बंद करदें, जय है दोस्तों आप अपने लक्ष तक पहुँच पाएंगे, अगर दोस्तों आप गलती करते रहेंगे, तो दोस्तों आपका दुख आपको ही मिलेगा, किसी और इंशान को नहीं मिलेगा, आपको अपना दुख शोयंग ही जहलना प करते हैं आप जीवन से जुडे शबसे बड़े महतमल बातों को शेयर कर देते हैं तो दोस्तों यह बात को आपको ध्यान बेरखना पिर दोस्तों या बात क bacon रहां करते हैं अच्छे अपने जीवन जुड़े कुछ और फिर आपके उपर में शंकुटों का वह इशात जाल बिछाते हैं कि दोस्तों आप उनमें फंसते चले जाते हैं जिया दोस्तों और तिसरी गलती आपके जिवन में यहा है कि दोस्तों धन के मामले में किसी परहत से ज़्यादा भरुशाद ना करें वर्तमान शमय में पेशा ही सब कुछ है जहां बात कड़ भी है लेकिन इस बात पर शचाई भी है जहां दोसों आपको बता दें कि आज की दौर में पेशों को लेकर किसी का भी नियत बिगड़ सकता है जो बी लोग आपको एशे बातों में फचाना चाहते हैं तो इसे व्यक्ति के आप पहचान करें और ढूंड ढूंड कर उनसे अपना शम्मन तोड़ दे, च्यांक दोस्थों और दोस्थों उनसे बात भी करना आई वंद करदे ये ये दोस्थों आपकी जो मुसिवते हैं दिन पर दिन घड़ते जाएंगी दोसों अगर आप अपने जुनकाल मेने रहने देंगे तो दोसों दिन पर दिद दिन आपकी जो मुश्वत है उनमें बिर्दी होती जाएंगी और दोसों आपको इसकी भनक तक नहीं लगेंगी क्यों दोसों आप इन्हें सचे मित्रे मानते हैं आप एशे दुस्मनों से पीछा चुटा लेजिए अगर वह धुआ गंद नहीं करता हूँ तो दोसों आपको श्मा जाना है कि आपके घर में किशी का ज्रादु टोना हुआ है जिया दोसों तो दोसों इंशे बचने के लिए आपको कौन सी उपाय को करना चाहिए दोसों आप शिपी को बता दें कि आप एक मुठी चावाग हा हुआए जिशाकरने शेट घर में उर्जा उर्शांती आती है और दोसों घर परिवार में किशी प्रेध्यात्मा का शाया है जी किकपनेदें कि घर में भूत-प्रिर का जबीशाय होता है किशी का काला जादु होता है तो दोसों合र में व्यक्ति बिमार होने लगता है मन अशांत होने लगता है तो दोसों युशे में जो व्यक्ति बिमार है प्राता काल एक गिलाश पानी लेकर पुरो दिशा की और मुह करके खड़े होकर ये मंत्र का अक्केश बार्जाब करके पीजाएं एवंग इश्वार्शी अपने रोग को दूर करने के लिए प्रात्ना करें तो श्विगरी श्वास में आपका लाब होगा या परियोग श्वमार्शी शुरू करके रिवार तक लगतार शाद दिन तक करें दोसों मंत्र है एम धन्यवाद आप शबी का दिन